हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका favourite physics teacher Hamza Masood. आज हम first day physics chapter number one का टॉपिक नंबर वन पॉइंट टू पढ़ेंगे, जो है physical quantities. सबसे पहले ना इसमें दो वर्ड, क्वांटिटीज़ का मतलब है जी मिकदार, और फिजिकल का मतलब क्या होता है कि भाई ऐसी चीज़, ऐसी कोई quantity, कोई चीज़ जिसको आप क्या कर सकते हो, आप उसे फील कर सकते हो, उसे देख सकते हो, उसे टच कर सकते हो, वो किस में चला जाएगा? फिजिकल में। जैसे कि आपकी अकल नहीं, आपकी अकल physical quantity नहीं है। जैसे कि आप लोगों का प्यार इस चैनल के लिए, मेरे लिए, ये एक physical quantity नहीं है, क्योंकि ये मेजर नहीं हो सकता, ना मैं देख सकता हूँ इसे। हाँ, यूट्यूब पे तो देख सकता हूँ कि भैया आप कितना प्यार दे रहे हैं वीडियो को, चैनल को, लेकिन वैसे हम इसको, इसकी मिकदार, इसको एक प्रॉपर वे में, एक स्केल पर मेजर नहीं कर सकते। तो इंग्लिश के जितने भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स हैं वो physical quantities नहीं है। Physical quantity ऐसी है जो कि फिजिकली मेजर हो सकती है। अगर एग्जांपल लें तो ये एक डस्टर है, इस डस्टर की एक स्पेसिफिक लेंथ है, विड्थ है, हाइट है, और ये थ्री डायमेंशन स्पेस में एग्जिस्ट कर रहा है। तो ओवरऑल मैं इसकी लेंथ Measurements लेंथ के लिहाज से कर रहा हूँ, तो ये एक physical quantity है। अब फिजिकल थिंग की मेजरमेंट हो रही है फिजिकल वे में, तो वो क्या कहलाएगी? Physical quantity. अगर आपको याद हो तो जो इस चैप्टर के स्टार्ट में मैंने बताया था कि इस चैप्टर का नाम Measurements है जी। Measurements क्यों रखा हुआ है इस चैप्टर का नाम? एक बड़ा फेमस बंदा है लॉर्ड कैल्विन, उस बंदे ने ना एक कहावत कही है, एक स्टेटमेंट है उस बंदे की। उस स्टेटमेंट को लिखता हूँ, फिर आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि इस चैप्टर का नाम मेजरमेंट क्यों रखा है। If you can measure a thing and express it in numbers, you know something about it. इधर मैं समथिंग को सपोज कर लेता हूँ, वो समथिंग का इधर मतलब ले रहा है science about it and vice versa. इसका मतलब ये बना, वो कहता है कि अगर आप किसी चीज़ को मेजर कर सकते हो, नंबर्स में एक्सप्रेस कर सकते हो, तो आप उसकी समथिंग साइंस जान सकते हो, उसके पीछे क्या साइंस है। जैसे कि मैं कहता हूँ यार ये मेरे पास एक स्टूल है और मैंने ये एज सच ऐसा एक स्टूल बनवाना है, तो मैं क्या करूँगा, मैं मिस्त्री के पास जाऊँगा, मिस्त्री को कहूँगा भाई साहब इस स्टूल की ये लेंथ है, ये विड्थ है, ये हाइट है, मुझे इस तरह की चीज़। अब जो विड्थ, हाइट और ये जो कैलकुलेशंस दे रहा हूँ, ये नंबर्स है, ये जैसे उसे दूंगा वो मुझे ऐसा वैसी चीज़ बना देगा। तो मुझे जो उसने पीछे इसके नंबर्स ने क्या दी, उसकी साइंस दी। तो ये एक पूरा टेबल तैयार हो गया, किसकी बेस पर? Measurements की बेस पर। तो इस चैप्टर का नाम Measurements क्यों रखा वो भी देखते हैं।
अब हमें पता है कि हमारी भाई साहब जो physics है इसके अंदर दो चीज़ें होती हैं physics में, एक चीज़ थ्योरी, और अगर इस थ्योरी को आप वेरीफाई करो तो वेरीफाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक्सपेरिमेंट। तो यही थ्योरी आगे किसके इक्वल बन जाती है, लॉ के। तो इसका मतलब है कि physics में जितने भी लॉज हैं वो थ्योरीज पे पहले एक्सपेरिमेंट हुए हैं, और एक्सपेरिमेंट करने के लिए आपको चीज़ों की क्या चाहिए, Measurement. और वो चीज़ें कैसी होंगी, वो चीज़ें कैसी होंगी, physical. तो इसका मतलब है कि आप ऐसी चीज़ की तलाश में हो जिसे आप क्या कर सकते हो, मेजर कर सकते हो। तो फिर इधर से physical quantities की अगर डेफिनेशन बनाई जाए तो वो डेफिनेशन इधर से बनेगी, all measurable measurable quantities are called physical quantities. मतलब कि जितनी भी quantities दुनिया में अगर वो आप मेजर कर सकते हो तो वो हमारे लिए physics के लिए कैसी quantities हैं, physical quantities. यहाँ इसकी एक और डेफिनेशन भी बनती है, वो डेफिनेशन भी मैं इधर लिखता हूँ। और any number that express a physical phenomena is also indicates a physical quantity. इसको भी समझो भाई, ये क्या है। कोई भी नंबर जो किसी भी physical फिनोमिना की निशानदेही कर रहा है वो नंबर भी किसी ना किसी physical quantity को शो करवा रहा है, इंडिकेट कर रहा है। जैसे कि मैं कहता हूँ कि मैं इधर से उधर एक स्पेसिफिक स्पीड से चल रहा हूँ, मेरा जो चलना है, अगर फिज़िकली चलूँ और फिज़िकली जा रहा हूँ तो मेरी कुछ ना कुछ रफ्तार होगी, स्पीड होगी, वेलोसिटी होगी। अब वो, वो वेलोसिटी की जो वैल्यू है इस वक्त वो एक नंबर है, और वो नंबर कैसे फिनोमेना को शो कर रहा है, physical फिनोमेना को। तो इसका मतलब है वो नंबर भी एक physical quantity को शो कर रहा है। और इधर वो physical quantity क्या होगी, आपकी वेलोसिटी या आपकी स्पीड।
अब हुआ कुछ यूँ भाई कि मैं गया एक मिठाई वाली दुकान में, मिठाई वाली दुकान के अंदर पानी तो नहीं आ रहा मुँह में, अच्छा मैं गया मिठाई वाली दुकान में, मिठाई वाली दुकान पे गया, मैंने कहा यार एक गुलाब जामुन तो खिला, उसने कहा लो सर। रसगुल्ला तो खिला, उसने कहा लो सर। उसने कहा बर्फ़ी तो खिला, उसने कहा लो सर। मैंने कहा जानी इन तीनों के अंदर तू डालता क्या है कि तीनों का टेस्ट कैसा है यार, बड़ा वीआईपी टेस्ट है। उसने कहा सर कुछ भी नहीं, बस वो खोया, चीनी यानी कि शीरा वगैरह, ऑयल शायल और पानी शायल, तीनों, हाँ तीनों में। मैंने कहा यार तीनों में डालता तो एक चीज़ है और टेस्ट तीनों का डिफरेंट है, ये क्या कहानी है इसके पीछे? उसने कहा सर हुआ कुछ यूँ कि किसी में कुछ ज़्यादा डाल दिया, किसी में कॉम्बिनेशन चेंज किया, किसी में कॉम्बिनेशन कुछ ज़्यादा काम किया तो डिफरेंट चीज़। ओहो, मैंने कहा सेम वही मैं देखूँ physics में भी कोई ऐसी लफड़ा है कि कुछ चीज़ें तो फिक्स हैं जो कुछ कर ही नहीं रही, लेकिन उनके कॉम्बिनेशन से मल्टीपल चीज़ें बन रही हैं। तो physics ने क्या किया, आपकी physical quantities को दो मेजर हिस्सों में तकसीम कर दिया। वो दो मेजर हिस्से देखते हैं हम कौन कौन से हैं। अब ये जो हमारे पास थी जी physical quantities, इसके बनाए भी दो टुकड़े physics ने। एक टुकड़ा ऐसा जिससे सारी चीज़ें मिलकर बन रही थी, तो उस टुकड़े का नाम उन्होंने रख दिया बेस quantities. दूसरा टुकड़ा जो बेस quantities को इस्तेमाल कर करके बेशुमार quantities बनाई जा रहा है, उस टुकड़े का नाम रख दिया उन्होंने डिराइव्ड quantities. अब अगर बेस quantities देखूं तो मैं कहूँगा यार बेस quantities तो हमारी एग्जांपल के मुताबिक वो खोया चीनी वगैरह हो गई। तो अब क्या हुआ कि वो जो मेन बेस quantities है ना physics में, तो इसको डिफाइन मैं लिखूँगा the minimum number of those physical quantities in terms of which other physical quantities defined. The minimum number of those physical quantities in terms of which other physical quantities defined. अब ये मिनिमम, ये मिनिमम कितनी है? ये हमारे पास भाई साहब सेवन है, सेवन quantities. अब ये सेवन quantities के अंदर कौन कौन आता है वो भी देखते हैं। लेकिन ये ऐसी quantities हैं, ये खुद किसी से मिलकर नहीं बनी होती, लेकिन इनसे आगे बेशुमार quantities बन सकती हैं। और अगर हम डिराइव्ड quantities की लिखें, the quantities which are defined in terms of base quantities. ऐसी quantities जिनकी कोई अपनी ज़ाती हैसियत नहीं है, ये बेस quantities से मिलकर बनी है, बट ये एक बेस quantities की एक खसूसियत रखती हैं, वो कि ये अपने खुद के डिफरेंट कॉम्बिनेशन से कुछ नई किस्म की quantities जनरेट कर सकती हैं, आर कार्ड ड्राइव quantities. इसके अंदर मिनिमम का लफ्ज़ नहीं है, इसके अंदर मल्टीपल quantities हैं, बेशबहार है। अब कितनी है, बहुत ज़्यादा है, वो भी हम आगे जब units इनके पढ़ेंगे तो तब देखेंगे कि उसमें कौन कौन सी आती हैं। अब ये जो सेवन बेस quantities हैं, इसके अंदर हमारे पास सात बेसिक quantities हैं, जिनमें हमारे पास है जी length, mass, time, density of light, current, temperature और last one amount of substance. ठीक है, तो इन्हें हम डिटेल में भी देखते हैं। अच्छा जी, ये हमारे पास आ गई quantity. अब पता कैसे चला कि भाई ये ही quantities ही सात बेस quantities हैं, कि इसके अलावा भी कोई और quantity हो सकती है? जैसे आप में इसको बंदा के नहीं सर ये quantities मैंने भी ढूंढनी है, तो अब वो quantity, अब इनके पीछे कोई रीज़न होगी ना, तो इन्हें सात quantities रखा है। अब कोई बंदा कहता है मैंने ढूंढनी है, तो मैं आपको मैं आपको दो चार कंडीशन बताऊंगा, अगर वो कंडीशन पे वो पूरी उतरती है आपकी कोई नई quantity, तो मैं उसको ना बेस quantity में रख दूँगा। तो उसने कहा सर ये सात रखी है ना, तो इनका कोई रूल बताओ। वो रूल क्या था कि जब भी आप कोई quantity देखोगे ना, तो उस quantity के साथ दो चीज़ें होती हैं। एक, सबसे पहले एक नंबर होगा, जैसे कि टेन के जी ऑफ एप्पल्स। अब जो नंबर इसमें टेन है वो क्या शो कर रहा है, एक अमाउंट को, और के जी उसका क्या है, एक स्पेसिफिक यूनिट, उसको कंपेरेबल करके वो दूसरी किसी भी दस किलो सेब, दस किलो आपके टमाटर, आलू, प्याज, सबको मेजर कर रहा है। लेकिन अब बेस के लिए क्या है, बेस के लिए भाई साहब दो उसने स्पेसिफिक कंडीशंस देनी है, दो चीज़ें देनी है आपको। उसमें से एक चीज़ का नाम वो रखता है स्टैंडर्ड और दूसरी चीज़ का नाम वो रखता है यूनिट। अब स्टैंडर्ड क्या है और यूनिट क्या है? जब भी आपने किसी physical quantity को मेजर करना है ना, तो भाई साहब आपके पास दो चीज़ें होनी चाहिए, एक स्टैंडर्ड और दूसरी चीज़ यूनिट। स्टैंडर्ड क्या है? स्टैंडर्ड बताता है कि भाई एक लेवल फिक्स कर दिया गया, आप इस लेवल के साथ कंपेयर करके आप बता सकते हो ये चीज़ इतनी है या ये चीज़ इतनी ज़्यादा है इससे या इतनी कम है। और यूनिट क्या है? यूनिट बताता है कि आपकी किस तरह की टाइप है क्वांटिटी की। यूनिट हमें देता है कि हमने जब एक क्वांटिटी को मेजर करना है तो हमने उसको दूसरी क्वांटिटी से जब कंपेयर करना है तो कितनी मिकदार में कंपेयर करना है, ये उसका क्या होता है, यूनिट। अब स्टैंडर्ड के पास भी दो खसूसियत होनी चाहिए, यानी कि अब आपने जब नई क्वांटिटी बनानी है उसका जो स्टैंडर्ड आपने डिसाइड करना है उसके पास भी दो खसूसियत होनी चाहिए। अब स्टैंडर्ड की जो दो खसूसियत है उनमें एक खसूसियत तो यह है कि ये इजीली आपको मार्केट में मिल जाए, एक्सेसिबल, और दूसरा इनवेरिएंट हो। एक्सेसिबल और इनवेरिएंट, यानी कि एक तो स्टैंडर्ड जब आपने कोई नई physical quantity बनाई उसका आपने स्टैंडर्ड ऐसा सिलेक्ट करना है कि जो आपको पूरी दुनिया में इजीली मिल जाए। अब हर जगह ये ना होगा आपको ऐसा स्टैंडर्ड, ऐसी क्वांटिटी बना लो जिसका स्टैंडर्ड पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, नॉर्थ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका यहाँ पर हो, यूनाइटेड अरब इमारात में ना हो, बांग्लादेश में ना हो, तो ये ना हो, पूरी दुनिया में उसका स्टैंडर्ड एग्जिस्ट करना चाहिए। दूसरा इनवेरिएंट, इनवेरिएंट का मतलब है कि वो ऐसे ना हो कि पाकिस्तान में तो एक किलो सेब एक किलो ही है, लेकिन वही एक किलो सेब भारत में या बांग्लादेश में एक किलो नहीं है, तो यानी कि स्टैंडर्ड चेंज हो रहा है, स्टैंडर्ड कभी भी चेंज नहीं हो सकता। ये आपका क्या होगा, दूसरी इसकी कंडीशन होगी स्टैंडर्ड की इनवेरिएंट। अब समझते हैं इसको ज़रा डिटेल में एग्जाम्पल्स के साथ, जो हमारी सात क्वांटिटीज़ हैं उनके स्टैंडर्ड क्या रखे गए और कैसे हम सेलेक्ट करते हैं स्टैंडर्ड। भाई सबसे पहले मैं इधर लेता हूँ भाई टाइम को। अब टाइम का स्टैंडर्ड कैसे सेलेक्ट किया गया? अब देखो मैं कहता हूँ भाई एक सेकंड हो गया, आपको सर नहीं हुआ, आए नहीं यूट्यूब पे तो आए नहीं मैं। फिर मैंने कहा एक, एक, एक सेकंड कब होगा? अब ये जो वन है ना इधर, ये एक आपके स्टैंडर्ड लेवल की वैल्यू है, मिकदार है। सेकंड टाइम का यूनिट है। जो एक सेकंड है वो कब होता है कोई भी नहीं बता सकता जब तक क्लॉक ना हो, लेकिन हमारे पास एक ऐसी चीज़ है physics में जो बता सकती है कि एक सेकंड कब होगा। अच्छा, मैंने कहा वो क्या है? उसने कहा अगर आपके पास अगर सीशियम एटम है और इस सीशियम एटम से एट अ टाइम कितनी वेव्स, यानी कि जो वेव्स हैं वो निकलें, इतनी वेव्स बन जाएं, यानी कि इतने सर्कल्स बन जाएं, तो उस वक्त जो टाइम हुआ होगा ना वो वन सेकेंड। और ये पूरी दुनिया के अंदर इतने जैसे ही वेव्स कवर हो जाएंगी या चली जाएंगी तो उस वक्त जो वक्त हुआ होगा ना वो एक सेकंड हुआ होगा। मेरा क्लॉक में भी स्लो हो सकता है अपनी मशीनरी की वजह से, कोई और आपके पास टाइम स्लो हो सकता है, आपकी आवाज़ स्लो हो सकती है, लेकिन वो कहता है जैसे ही इतने एटम्स गुजर गए, सॉरी इतनी वेव्स गुजर जाएंगी, इतने सर्कल्स गुजर जाएंगे, वाइब्रेशंस गुजर जाएंगी, तो टाइम कितना होगा, एक सेकेंड। और ये पूरी दुनिया में फिक्स है। दूसरा लेते हैं जी लेंथ। अब लेंथ क्या है? वो कहता है कि अगर आपके पास फार्मूला है S is equal to V T, इस फार्मूले के मुताबिक एक मीटर लेंथ कब होगी अगर आपके पास जो लाइट है उसकी स्पीड फिक्स है two nine nine seven nine two four five eight, light से two nine nine seven nine two four five eight second में गुजर जाए तो उस वक्त जो लेंथ होगी ना वो वन मीटर होगी। इसका मतलब ये बना कि सेकंड के तीन करोड़वें हिस्से में अप्रोक्सीमेटली जितनी लाइट गुजरती है, यानी कि जितना डिस्टेंस तय करती है, वो कितने के बराबर होता है, वो वन मीटर के। क्योंकि स्पीड ऑफ लाइट फिक्स है, टाइम सेकंड हमने फिक्स कर लिया, तो इसका मतलब है लेंथ एक मीटर अब फिक्स हो गई। तीसरा हमारे पास है जी मैस। मैस क्या है? उन्नीस सौ एक के अंदर इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ वेट्स और मेजर्स ने एक दो हमारे पास अलॉय ली जो कि एक सिलेंडर टाइप है, three point nine centimetre diameter and three point nine centimetre length का एक सिलेंडर है और इसमें नाइन्टी परसेंट प्लाटिनियम है और टेन परसेंट हमारे पास क्या है, इरिडियम। इसका जो मैस होगा ना वो किसके बराबर होगा, वो वन के जी के बराबर होगा। ये स्टैंडर्ड रखा गया मैस के लिए। नेक्स्ट हमारे पास है जी करंट। करंट का स्टैंडर्ड या यूनिट है जी एम्पेयर। ये होता है आई बराबर है क्यू बाई टी। अगर एक सेकंड में एक कूलम चार्ज गुजर जाए तो करंट कितना होगा, वन एम्पेयर। ये वन एम्पेयर का स्टैंडर्ड। नेक्स्ट है जी टेम्परेचर। ये क्या है कि the fraction of one over two seventy three point six of thermodynamic temperature of at triple point of water. Triple point of water का मतलब है वाटर अपनी तीनों फॉर्म सॉलिड, लिक्विड, गैस में एग्जिस्ट करेगा। ये हम चैप्टर नंबर 11 में डिटेल में देखेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है जी mole, amount of substance. Mole क्या होता है कि भाई अगर six point zero two into ten की पावर टू थ्री पार्टिकल्स हों, जिसको हम एवोगैड्रो नंबर बोलते हैं, तो कितनी वैल्यू होगी उस चीज़ की, 1 मोल। और एक लास्ट है जी इंटेंसिटी ऑफ लाइट का, ये भी देखते हैं। Luminous intensity one over sixty thousand square metre of black body radiator at solidification platinum. ये लास्ट वाला कोई इतना ख़ास इंपॉर्टेंट नहीं है लास्ट के, तो मेजर हमारे पास ये टाइम, लेंथ, मैस और टेम्परेचर, करंट भी सेकंड ईयर में हम देखेंगे। तो ये है जी ये 7 base quantities along with their 7 standards जो कि पूरी दुनिया में फिक्स कर दिए गए हैं। अगर आप में से कोई बंदा कहता है कि सर मुझे एक सेकंड का नहीं पता लगता, मेरा क्लाक पता नहीं ख़राब है नहीं, तो मैं कहूँ जाओ यार बाज़ार से सीशियम एटम पकड़ के लाओ, उसको ज़रा हीट शीट करो, जब उसके अंदर से रेडिएशंस निकले और वो कितने साइकिल्स निकल जाए, nine one nine two six three one seven seven zero, तो उस वक्त आपने देखना है जो वक्त गुजरा होगा ना वो एक सेकंड होगा, ठीक है। सेम लाइक मैस, करंट और शरंट और ये सारा कुछ। तो ये था भैया आपका आज का टॉपिक। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।